नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं ankit awasthi, आप हैं मेरे साथ में आज के इस सेशन में, जिसमें आप जानने का प्रयास कर रहे हैं कि भारत ने किस प्रकार से अमेरिका की चाल, कौन सी चाल, भारत और रूस के बीच में डिस्टेंस पैदा करने की चाल को नाकामयाब कर दिया है। आप पूछेंगे ऐसा क्यों? कारण यह है साथियों कि हाल ही में quad summit बुलाई गई और वो बहुत अर्जेंटली बुलाई गई थी। quad summit के अंदर प्रयास किया गया कि बाइडेन के नेतृत्व में दुनिया भर में जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत तीनों रशिया के अगेंस्ट कोई ना कोई स्टेटमेंट जरूर पास करें। यानी ukraine crisis के ऊपर बाइडेन चाहते थे कि india अपने द्वारा कोई ना कोई स्टैंड ले और ukraine crisis में वो रशिया का विरोध करे। ऐसी स्थिति में क्वाड मीटिंग को बुलाया गया था। हाल ही में संपन्न हुई इस क्वाड मीटिंग के अंदर भारत ने पूरी तरह से यूएस के प्रेशर को नकारने का काम किया। भारत ने स्पष्ट रूप से अपना स्टैंड वहां बनाए रखा और बनाते हुए भारत ने केवल इतना ही कहा कि हम एम्फसाइज करते हैं कि हमें डायलॉग और डिप्लोमेसी के पाथ पर लौटना चाहिए। हमने किसी भी प्रकार से यूएन चार्टर के अंदर जो लिखी हुई बातें हैं, इंटरनेशनल लॉज हैं, जिसके अंदर सॉवरेनिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की बातें की गई हैं, हमें उन्हें फॉलो करना चाहिए रादर देन इसके कि हम किसी को कंडेम करें। अंतर्राष्ट्रीय रूप से हम यूएन की मान्यता को मानते हैं, हर विवाद को हम समर्थन के रूप में देखते हैं। हम चाहते हैं कि विवाद जो हो वो केवल और केवल अंतर्राष्ट्रीय रूप से डायलॉग के माध्यम से निपटाए जाएं। आप देख सकते हैं साथियों, क्वाड जो कि भारत के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंडो पैसिफिक क्षेत्र में भूमिका निभाने का मौका भी है, अवसर भी है, लेकिन अब अमेरिका इसे एज ए एक्सटेंडेड नाटो देखना चाहता है। एक्सटेंडेड नाटो मतलब जैसे नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन में आज 30 देश ऐसे हैं जो कि सुरक्षा के लिहाज से भी एक दूसरे के साथ एनी टाइम रहना चाहते हैं। भारत का लक्ष्य है कि ऐसी स्थिति में जब कोई देश उसके ऊपर प्रेशर क्रिएट करे कि नाटो की तरह ही क्वाड बन जाए, यानी कि सिक्योरिटी डायलॉग्स को लेकर के हम लोग भी आपस में वैसे ही बातचीत करें जैसे क्वाड देश करते हैं, तो भारत इस बात को लेकर के, अ, ब-, मतलब भारत ऐसे ही बात करे जैसे नाटो देश करते हैं। भारत इस चीज़ को लेकर के एकदम स्पष्ट है। वो समझाना चाहता है कि इंडो पैसिफिक क्षेत्र के अपने चैलेंजेस हैं और इंडो पैसिफिक क्षेत्र के चैलेंजेस में इंडियन ओशन, पैसिफिक ओशन, इसके अंदर होने वाले फ्री ट्रेड और विशेष रूप से चाइना का बढ़ता हुआ अतिक्रमण, ये प्रमुख मुद्दे हैं जिन्हें डील किया जाना चाहिए। आप सभी को मालूम हो कि भारत के समेत, भारत समेत दुनिया के अन्य तीन देशों ने मिलकर, भारत समेत दुनिया के कुल चार देशों ने मिलकर भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका ने क्वाड का निर्माण किया था। ये जो निर्माण कार्य किया गया था, इसकी सबसे पहली शुरुआत जो है वो शिंजो आबे जब जापान के प्रधानमंत्री हुआ करते थे तो उनके नेतृत्व में उठाई गई थी। कहने का अर्थ ये है कि शिंजो आबे के नेतृत्व में 2004 के अंदर इसके बारे में क्रिएशन को लेकर के चर्चाएं होना शुरू हुई थी। धीरे-धीरे ये चीज़ें बढ़ती चली गई। समय के साथ-साथ एक बार ऐसा समय भी आया कि क्वाड ने अपनी एक्सरसाइज करने के बावजूद क्वाड की भूमिका को कम होते हुए पाया। लेकिन जब वापस से, अ, अमेरिका के राष्ट्रपति के रूप में, अ, डोनाल्ड ट्रंप आए तो क्वाड एक तरह से रिवाइव हुआ और ऐसी स्थिति के अंदर 2017 में ऑफिशियली जापान ने प्रपोज किया कि हमें क्वाड बनाना चाहिए और ऐसी स्थिति में 2020 में ऑस्ट्रेलिया ने इसे ज्वाइन किया। तो एक तरह से समझिए कि जो ट्राइलेटरल एक्सरसाइज थी इंडिया यूएस जापान मालाबार की, उसके अंदर ऑस्ट्रेलिया के ज्वाइन होने के बाद में अब ये पूरी तरह से मैरीटाइम एक्सरसाइज भी करते हैं और साथ में सिक्योरिटी डायलॉग्स भी करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये कोई मिलिट्री अलायंस बनाकर रखते हों। फिलहाल जो मीटिंग हुई है इसके अंदर बाइडेन के द्वारा ये मीटिंग बुलाई गई, जिसमें भारत की तरफ से नरेंद्र मोदी जी, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से स्कॉट मॉरिसन और जापान के प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा के द्वारा पार्टिसिपेट किया गया है। क्वाड के अंतर्गत अगर हम बात करते हैं तो साथियों यहाँ पर प्रॉपर तरीके से एक दूसरे के साथ में सारी जानकारियां साझा की जाती हैं। साथ साथ ये भी ध्यान रखा जाता है कि किस प्रकार से हम चारों मिलकर के आने वाली भविष्य की चुनौतियों से निपट सकें। इन तमाम चीज़ों को लेकर के बातचीत की जाती है। बात की जाए इसी प्रकार से भारत का यूएन और ukraine crisis को ले, रशिया और ukraine crisis को लेकर क्या स्टैंड है, तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि भारत ने अभी तक अपना रुख पूरी तरह से यूनाइटेड नेशंस में स्पष्ट रखा है, ये कहते हुए कि वो केवल सिक्योरिटी डायलॉग्स को ही प्राथमिकता देता है, यूक्रेन और रशिया अपने इन मसले को आपस में बैठकर निपटाएं। यही कारण है कि भारत ने जब जब रूस की निंदा के लिए लाया गया यूएन में कोई भी प्रस्ताव है उस पर वोट देने से इनकार कर दिया, क्योंकि वोट देने का अर्थ है कि हम किसी एक पक्ष में हैं, या तो हम निंदा कर रहे हैं या हम तारीफ कर रहे हैं। हम ना तो निंदा कर रहे हैं ना हम तारीफ कर रहे हैं, हम अपना स्टैंड बरकरार रखकर चल रहे हैं। और ऐसी स्थिति में अमेरिका का जो लगातार प्रयास भारत पर यह पड़ रहा है कि क्वाड का उपयोग भारत भी करे और यहां से एक डायलॉग रूप से निकले और रूस के विरोध में भारत बयान दे, ऐसा भारत ने नहीं किया है। यानी कि क्वाड की जो अर्जेंट मीटिंग थी वो किसी भी प्रकार से सक्सेसफुल अमेरिका की नजरों में नहीं रही। वहीं भारत ने अपना दुनिया के सामने रुख स्पष्ट कर दिया है। भारत के इस स्पष्ट हुए रुख से परेशान है इस समय pakistan. आप पूछेंगे ऐसा क्यों? क्योंकि असल में pakistan के ऊपर वर्तमान में European Union का दबाव बढ़ रहा है। European Union का दबाव बढ़ रहा है कि वो रशिया के अगेंस्ट में वोट करे। वहीं भारत की तरह pakistan पिछलग्गू होते हुए कि भारत ने जैसे वोट किया है कि वो एब्सटेन किया है, वो वैसे ही एब्सटेन करना चाहता है। एब्सटेन करने के बीच में अब साहब चक्कर ये है कि हाल ही में इमरान खान ने रूस जाकर के रूस से अपने रिश्ते बनाने का प्रयास किया है। तेईस सालों बाद कोई पाकिस्तानी प्रधानमंत्री रूस की यात्रा पर गया है, तो ऐसी स्थिति में इमरान खान सभी जगहों पर ये चाहते हैं कि भारत जैसा स्टैंड वो भी बरकरार रखें, लेकिन European Union जो है वो पूरी तरह से pakistan को प्रेशराइज करने लग रही हैं। अब pakistan दोनों तरफ से पिसा हुआ है। पिसा हुआ इसलिए है कि यदि वो रूस का समर्थन करता है तो वैसे ही European Union के द्वारा लादे गए जैसे एफ ए टी एफ जैसे जो सैंक्शंस हैं जिसमें उसको ग्रे लिस्ट में डाला गया है, उन तमाम सैंक्शंस में वो वैसे ही पिटा हुआ है। ऐसी स्थिति में अगर वो कोई भी स्टैंड लेता है तो उसको आने वाले समय में ये समय बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा देखना कि किस प्रकार से वो इसके बारे में स्टैंड ले। तो कहने का मतलब ये है कि इमरान खान इतने दुखी हुए कि उन्होंने European Union के एनवॉय से ये तक पूछ लिया कि क्या आप लोगों ने india को इन्फॉर्म किया।
कि india को ऊपर प्रेशराइज करने का प्रयास किया कि वो भी कंडेम करे इस युद्ध को, लेकिन परिणाम आप लोगों को पता है।
जब तक मेरे में खून है मैं अपनी कौम को किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा।
एक pakistan की रैली है जिसमें आप ये बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं।
अभी ये जरा सुने, European Union के एम्बेसडर ने खत लिखा pakistan को कि आप रूस के खिलाफ उसके मुखालिफ स्टेटमेंट दें, उसके खिलाफ वोट दें। मैं ये European Union के एम्बेसडर से पूछता हूं कि क्या आपने हिंदुस्तान को भी ये खत लिखा था? जब तक।
आप सोच सकते हैं कि जब ये पब्लिक रैली में ये कह सकते हैं कि क्या आपने हिंदुस्तान को भी खत लिखा था, इसका साफ अर्थ है कि pakistan ऑब्वियसली वही सब करना चाहता है जो भारत कर रहा है। ये बात भूल जाता है कि यहाँ पर भारत का स्टैंड अलग है और pakistan का स्टैंड अलग है। ऐसी स्थिति में हाल ही में यूके ने pakistan को पनिश करते हुए इसके एनएसए की विजिट को रद्द कर दिया है। फिलहाल के लिए इतना ही। यदि आप चाहते हैं Unacademy पर मेरे साथ जुड़कर पढ़ना तो मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका यूज़ करके आप Unacademy पर टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं ऑल ऑन सब्सक्रिप्शंस।